Hello and welcome to our program, Did You Know? मैं हूँ स्वाती. Do you know, पानी कहां से आता है? बारिश, सबको पता है. लेकिन बारिश के बाद, पानी कहां जमा होता है? सड़क पे नहीं यार, तालाब में, नहरों पे, जीलों में. Correct, जीलों में. Did you know, lakes are a good source of water. जैसे मुंबई में पवाई लेक से water supply होता है. मुंबई में, क्या, वर्ल्ड में बहुत सी जगाओं पर पानी, नहीं, पवाई लेक सब जगा सब जगाओं नहीं करता है. हर जगा पे अपनी अपनी personal lakes होती है. अल्मोस्ट हर जगा कोई न कोई लेक तो मिल ही जाती है. जिस देश में है, वो कौन सा है? No idea? I'll give you an idea. आइडिया क्या नाम ही बता देती हूँ मैं. अब आप से छुपाने थोड़ी, बताने आई हूँ. उस देश का नाम है Canada. जी हाँ, Canada में 561 lakes हैं, जिनका total surface area 100 km से भी जादा है. और छोटी-छोटी lakes को मिला कर, count किया जाए, तो 3 million के आसपास lakes हैं, अकेले Canada में. और यहाँ की 4 बड़ी जीलों को मिला कर, Canada का almost 9% area means 8,91,160 km2 area fresh water से covered है. Canada की सबसे बड़ी जील का नाम है Lake Superior और Lake Huron, जो Canada और US के border के पास है. यह lake North America की चौथी और वर्ल की आठवी नंबर की सबसे बड़ी lake है. And did you know, इंडिया में सबसे जादा lakes कहां पर हैं? हिंट है कि वो lakes ऐसी स्टेट में हैं, जहां कुछ दशक पहले पानी की किल्लत थी. You are right. राजस्थान के उदैपूर सिटी, जो जीलों का शहर कहा जाता है. लेकिन इंडिया की सबसे बड़ी lake उदैपूर में नहीं है. पता है क्यूं? Did you know? क्योंकि वो तो कश्मीर में हैं, वुलर लेक. और सबसे उची जील गौहाटी में हैं, और उसका नाम है देवदाल. सो जब भी कभी गौहाटी, उदैपूर या कश्मीर, या फिर कैनेड़ा जाएं, तो लेक्स को जरूर विजिट कीजेगा. क्योंकि नेक्स टाइम, बिलवेट की आँखों को जील सी आँखें बताने से पहले, आपको पता तो हो कौन सी जील. राइट ना? तो ये था आज का Did You Know? और मैं, स्वाती, आपकी होस्ट. आपकी तरह ही आपके सजेशन और फीडबैक are most welcome. और अगर आपके पास कोई ऐसी स्पेशल और सप्राइजिंग जानकारी हो, जिसे हम Did You Know? के एपिसोड में बता सकें, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, स्क्रीन पे दिये गए नमबर या फिर इमेल आईडी पर. Till then, take care and goodbye.